लखनऊ की आशियाना कॉलोनी में एक खूबसूरत पार्क है जिसका नाम है स्मृति उपवन। आप देख रहे हैं तिरंगे रंगों में रंगा हुआ इसका गेट, इसके आर्च और सामने की जगह और इस सिर्फ़ दस रुपए का यहाँ प्रतिदिन का टिकट है। पैंतीस रुपए में आप एक महीने का पास बनवा सकते हैं। हरे भरे पेड़ों से भरा हुआ साफ़ सुथरा ये उपवन है। स्मृति उपवन कारगिल के शहीदों की याद में समर्पित है। बहुत बड़े इलाके में बना हुआ, हज़ारों वृक्ष लगे हुए हैं। साफ़ सुथरा, घूमने के लिए एक आदर्श जगह। आप देख रहे हैं तमाम पेड़ों के तनों को भी तिरंगे रंगों में रंगा गया है। यहाँ पहुँचते ही राष्ट्रभक्ति की भावना आ जाती है। और ये वृक्ष देखिए, ये किसी परिवार ने अपने बेटे की स्मृति में लगाया है। आप भी यहाँ पर चाहें तो किसी परिजन की स्मृति में एक वृक्ष लगवा सकते हैं। आगे बढ़िए, बीच में टहलने के लिए पक्का रास्ता है। थोड़ा आगे जा कर के ये आपको एक गोल चक्कर मिलता है। ये बेंच अक्सर जब हम यहाँ आते हैं तो हम देखते हैं कि युवा बच्चे यहाँ पर अपना बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हो, होते हैं। आज संयोग से यहाँ पर कोई बर्थडे सेलिब्रेशन नहीं हो रहा है। शायद ठंड का असर है। ये गोल चक्कर चारों तरफ़ जाते हुए रास्ते बीचों बीच इस पार्क में एक ये पेड़ अच्छा लगता है देखने में। अक्सर इसके पार्क में भी बच्चे बैठे होते हैं, अटखेलियाँ करते रहते हैं, हँसी मज़ाक करते हैं। उन्हें देख के बहुत अच्छा लगता है। घने वृक्षों के साय में और जब आप आगे बढ़ेंगे तो देखिए ये कारगिल निकुंज लिखा हुआ है और ये उन शहीदों के नाम हैं जिन्होंने हमारे देश की रक्षा में अपने प्राण दिए। इसी में अगर आप इस नामों को पढ़ेंगे तो चौहत्तर नंबर पर आप लखनऊ के शान स्वर्गीय शहीद कैप्टन मनोज कुमार पांडे का नाम भी देखेंगे। सलाम करते हैं हम इन वीरों को, इन शहीदों को जिन्होंने हमारे देश की रक्षा के लिए अपने प्राणों की आहुति दी है। एक तरफ़ बच्चों के लिए झूले लगे हुए हैं। ठंड की वजह से आज यहाँ कोई बच्चे नहीं दिख रहे हैं। अन्यथा अक्सर यहाँ पर बच्चे आकर के झूले का आनंद लेते हुए दिखते हैं। उनके पेरेंट्स भी बैठे होते हैं, साथ में देख रहे होते हैं। तरह तरह के झूले लगे हुए हैं। बेंचेस लगी हुई हैं। पेड़ों की छाँव में बैठिए, गर्मियों में इस जगह का आनंद लीजिए, जाड़ों की धूप का आनंद लीजिए। और बहुत सारे मोर यहाँ घूमते रहते हैं। देखिए, एक मोर हमको दिखाई दिया है आज।
अपने आराम से अपनी शाहाना चाल में आगे बढ़ता हुआ जा रहा है। फ़ोटो इसकी दूर से ली गई है ताकि इसे किसी तरह से डिस्टर्बेंस ना हो। और ये सेवन सिस्टर्स के नाम से जानी जाने वाली चिड़ियाँ चहचहाती हुई यहाँ घूम रही हैं। और देखिए, एक गिलहरी महादेवी वर्मा जी की गिल्लू कहानी की याद दिलाती हुई यहाँ अटखेलियाँ कर रही है, दौड़ रही इसका दौड़ना कितना प्यारा है। किसी के फेंके हुए कुरकुरे के खाली पैकेट में ये अपने लिए कुछ भोजन तलाश रही है, लेकिन वो इसे निराशा हाथ लगती है। कुछ भी नहीं है, गुस्से से इसे देखती है और फिर उसके बाद अपना कान खुजा के यहाँ से वापस लौट जाती है। और ये बत्तखें यहाँ स्मृति उपवन में पली हुई हैं। आप इनकी आवाज़ सुन रहे हैं। जमे हुए पानी के पास पास ये घूमती रहती हैं, कभी उसमें तैरती हैं, कभी उसमें कुछ कीड़े मकोड़े पकड़ने की कोशिश करती हैं। और आगे आइए देखिए, बीचों बीच ये बेंचेस ढेर सारी लगी हुई हैं, लोग यहाँ बैठे आराम कर रहे होते हैं। और ये एक सिरे पर अभी कुछ दिन पहले यहाँ पर एक छोटा सा जिम का इंतज़ाम किया गया है। यहाँ पर कुछ लोग आकर के अपने शारीरिक स्वास्थ्य को बनाने की कोशिश करते हैं। एक अच्छी चीज़ है, एक अच्छा प्रयास है कि हमारे पार्कों में अगर ऐसे जिम तैयार किए जाएँ जो कि निःशुल्क हैं। आप सिर्फ दस रुपये का टिकट लेके अंदर आते हैं या पैंतीस रुपये का मासिक पास बनवाते हैं और इन सारी सुविधाओं का आनंद ले सकते हैं। देखिए, अच्छा भी लग रहा है ये। और यहाँ पर कुछ लोग यूट्यूब के एक वीडियो की शूटिंग भी कर रहे हैं। हमारी इनसे बात भी हुई। देखिए, शूटिंग करते हुए आगे जा रहे हैं। और जब आप बाहर निकलते हैं तो आपको दिखता है सेल्फी विद तिरंगा। देश प्रेम की भावना आपके मन में आ जाती है इस उपवन में आकर के।